नेक्स्ट कॉलर लखनऊ से हैं आकिब हमारे साथ, स्वागत है आपका।
अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम सलाम।
वालेकुम सलाम।
जी हकीम साहब, हमारी वाइफ है,
हम्म
जी
तो हमारी वाइफ के लिए दिक्कत यह है कि पहले तो इनको दाद हो गया था, खुजली, तो वो सही हो गया। तो अब इनको बुखार आता रहता है और कमजोरी बहुत ज्यादा आती है, मतलब इनके आ, सुस्ती आती रहती है बहुत ज्यादा, बुखार ज्यादा आता है और इनके ठंडी लगती रहती है।
हम्म जी।
हाँ, इन्फेक्शन्स रहते हैं इनको, और इन्फेक्शन के लिए देखिए जिनको भी बुखार आए, खांसी आए, नज़ला आए, बलगम आए, छींके आए, ये बार बार जिनको भी हो उनको टी बी का टेस्ट कराना चाहिए। तो एक बार नहीं कराया हो तो करा लें ताकि हमें ये पता चल जाए कि टी बी तो नहीं कहीं। ये लक्षण सब उसी के हैं। मैं दुआ करूँगा कि उनको ना हो, और ये करा के फिर आप टी बी हो तो टी बी का इलाज करें। और इनके अंदर इम्यूनिटी की बहुत कमज़ोरी है। सुबह शाम इनको गर्म पानी के साथ माजून आर केयर सुबह शाम एक एक छोटा चाय के चम्मच पिलाया करें, और दिन में पांच बार गर्म पानी पिलाया करें। और ये पाँच छः महीने अगर लगातार इलाज करते हैं तो आपकी पत्नी स्वस्थ हो सकती हैं।
यमुनानगर से नेक्स्ट कॉलर मीनू जी, स्वागत है आपका। हेलो जी, बताइए, प्रश्न करिए।
हेलो, हाँ जी। हमें हकीम साहब से बात करनी है।
जी मीना जी आदाब।
हाँ जी, नमस्ते सर। सर हमारे बेटे को सेरेब्रल पाल्सी की प्रॉब्लम है।
बेटा मैं समझा नहीं,
हाँ जी,
बेटे को क्या प्रॉब्लम है और कितने साल का है बच्चा?
ये पंद, पंद्रह साल का है।
अच्छा, कौन सा रोग है?
Cerebral palsy.
बेटा आवाज़ कट के आ रही है, क्या होता क्या है ये बताइए, कैफियत क्या है?
सर इसको फिट्स आते हैं। जब ये हुआ था ना, इसको पाँच मिनट लेट रोया था,
ठीक है ठीक है।
तो लेट रोने की वजह से इसको ऑक्सीजन, माइंड को ऑक्सीजन नहीं दी।
तो ये बताइए जब ये पैदा हुआ था तो क्या और रोया था या नहीं रोया था?
पाँच मिनट लेट रोया था सर।
ठीक है ठीक है। हाँ देखिए, जो बच्चे पैदा होते ही नहीं रोते उनमें कुछ रोग रह जाता है, और जो आप इसका इलाज करते हैं वही इलाज बेहतर है। एलोपैथ इलाज करें। और मैं एक नुस्खा बता रहा हूँ, आप मुझसे मुझसे भी नाउम्मीद ना हो। एक गाजर का जूस रोज़ाना पिलाया करें इस बच्चे को, जब भी जब तक भी गाजर मिलती है, और डॉक्टर्स का इलाज करें। उन लोगों के पास हमसे भी बेहतर इलाज मौजूद है।
बात करते हैं अगले कॉलर से, स्वागत है आपका।
अभिषेक जी, स्वागत है आपका।
हेलो।
हाँ जी मैम, बोलिए।
जी सर, मेरी मेरी आयु पंद्रह साल है, मेरी हाइट और सेहत नहीं बन रही है।
जी जी।
बच्चा है पंद्रह साल का। अच्छा बेटा, आपके पास मम्मी पापा कोई बड़ा बैठे हैं तो समझ लें, या आप भी पढ़े लिखे होंगे पंद्रह साल में तो आप कम से कम नाइन टेन तो कर लिया होगा, इसलिए लिख तो सकते हैं। एक आता है गोंद, गोंद यानी गम, गोंद मोरिंगा सफ़ेद वाला, गोंद मोरिंगा सफ़ेद लिख लीजिए, बाकी बातें बाद में होंगी। गोंद मोरिंगा सफ़ेद वाला ही लेना है, लाल वाला नहीं। ये सौ दो सौ ग्राम ख़रीद लें और रोज़ाना इसको रॉ मटेरियल ख़रीदना है, नकली बहुत मिलता है, असली लेना है। आधा ग्राम सुबह पानी में मिलाकर आप रोज़ाना पी लिया करें, या अगर आप रईस हैं तो नारियल पानी में मिलाकर पिया करें। रईस का मतलब एक, अगर आप एक नारियल पानी की कीमत अदा कर सकते हैं तो नारियल पानी में मिलाकर पिया करें। आपकी हाइट, आपकी ग्रोथ, आपकी सेहत, आपके बाल, आपके गाल देखने लायक हो सकते हैं।
अगले कॉलर से स्वागत है आपका रंजन जी।
हेलो।
हाँ जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
जी मैं निरंजन बोल रहा हूँ गाजियाबाद से।
आपका सवाल क्या है?
सवाल जी मैम, मेरी वाइफ की सर्वाइकल बताया है, उल्टे हाथ की में दर्द रहता है,
ठीक
अच्छा।
गर्दन से लेके पूरे हाथ में दर्द रहता है, उंगलियां सुन्न रहती हैं।
हम्म।
ठीक है
हाँ।
निरंजन जी, मेरी बात देखें, मेरी मुझे देखें, मेरी गर्दन देखें, मेरा एक्सरसाइज देखें, अगर आपकी धर्मपत्नी देखें तो और अच्छा। और मैं एक एक्सरसाइज बता रहा हूँ और एक दवा बता रहा हूँ, आप लगातार करें, लगातार एक महीना करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है। आ, समझ लें, देखिए ये गर्दन ऐसे मोड़नी, कान अपने कंधे से मिलाना, ऐसे करते रहें आप, है ना। ये मोंडा नहीं उठाना, लोग महिलाएं अक्सर ये मोंडा उठा के यूं मिला देती हैं जब मैं सिखाता हूँ, तो मोंडा वहीं रहे, ये कान जाए इससे इससे मुलाकात के लिए। ऐसे तीन मिनट करना है रोज़ाना, एक साथ नहीं कर सकते मुझे पता है, तो एक एक मिनट करके करें, आधा आधा मिनट कर करें, लेकिन तीन मिनट करना है। और एक ऐसे पूरी तरह मोड़ना, ये ठोड़ी यहाँ आ जाती है, देखिए मेरी, ऐसे ऐसे ये करते रहें तीन मिनट, एक एक मिनट कर करें, आधा आधा मिनट करके करें, लेकिन ये करना है। और आपको capsule T care, capsule T care सुबह शाम एक एक कैप्सूल खाना है और फ़ायदा तो जल्दी हो जाएगा, लेकिन आपको दो तीन महीने ये इलाज करना चाहिए ताकि ये रोग मुक्त ज़िंदगी गुजार सके।
नेक्स्ट कॉलर चंडीगढ़ से कैलाश जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैम।
नमस्कार, बोलिए।
आदाब हकीम साहब।
आदावर जय हिंद सर, कैसे हैं?
ठीक है सर, मेरी एज है सिक्सटी सिक्स ईयर,
हम्म।
हम्म
वेट है मेरा सिक्सटी के जी।
हम्म।
मैं आज से बीस साल पहले स्पाइन कॉर्ड इंजरी हो गई थी मेरे।
हम्म
शुगर भी है मुझे जो तकरीबन सौ एक सौ दस के बीच में वीकेंड रहती है।
हम्म।
ठीक है।
हार्ट के लिए मेरा एक पेसमेकर भी डला हुआ है पंपिंग के लिए।
हम्म जी जी
या मैं पेट में ना मेरे कब्ज बहुत ज़्यादा रहती है
हम्म।
ठीक है
तो, और यूरिन का भी मुझे रात में बिस्तर खराब हो जाता है और बार बार करीब पाँच छः बार मैं उठ के भी रात को बाहर जाता हूँ साहब।
ठीक है ठीक है, बेफिक्र रहिए।
हेलो।
हाँ मैं समझ गया, बेफिक्र रहिए। मैं आपको सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने का एक नुस्खा बताता हूँ, आपको कैसे लेना है आप समझ लीजिए। मेथी दो सौ ग्राम, मेथी दो सौ ग्राम, आंवला दो सौ ग्राम, ये भी सूखा मिलता है। मेथी भी, मेथी का दाना लेना है, आंवला सूखा मिलता है वो लेना है दो सौ ग्राम, मेथी दो सौ ग्राम और सौंफ दो सौ ग्राम, और इसमें मिलाना है धनिया दो सौ ग्राम। ये चार चीज़ें दो दो सौ ग्राम लेनी है। और दो सौ ग्राम आपको लेना है कलौंजी आती है, इसका एक नमक आता है, नमक कलौंजी आसान भाषा में कहते हैं हम लोग इसको, वैसे रसायन कलौंजी भी कह सकते हैं, रसायन कलौंजी या इंग्लिश में एस्टेक कलौंजी। ये आप दो सौ ग्राम इसमें मिलाकर खूब बारीक पाउडर बनाएं। आधा आधा चम्मच इसका पाउडर अपने हाथ से बनाना, पिसाव कुछ मत लाना। दो से तीन टाइम आप पानी के साथ लें, गर्म पानी पिया करें, आपके लिए बहुत मुफीद है। एक दिन में पांच बार भी गर्म पानी पिएंगे तो आप हमेशा हमेशा सेहतमंद रह सकते हैं।